कि नवस्कार मैं SKP SSS point में आपका स्वागत करता हूं प्राफिट एंड लास्ट पर वीडियो का ये part 4 है जिसमें हम लोग एक अलग टाइप के questions देखेंगे और इन questions को जो की देखने में थोड़ा जटिल हैं डिफकल्ट हैं आप उन्हें कैसे बहुत आसानी से कर सकते हैं कुछ तरकों और कुछ ट्रिक्स और कुछ अच्छे मेथट का इस्तेमाल करके तो इस वीडियो में मैंने कुल 10 questions लिये हैं जो की बहुत ही अच्छे question है ये 10 profit and last पर best question है तो इनको शुरू से अंतक जरूर देखिए और आईए अब हम लोग question करना शुरू करते हैं इस बस्तु का क्रय मुल्य क्या है तो अगर हम लोग इस बस्तु का कास्ट प्राइस एक्स माल है कास्ट प्राइस एक्स है तो यहां पर यह सेलिंग प्राइस दिये हुए हैं तो यह भी सेलिंग प्राइस है और यह भी सेलिंग प्राइस है तो यहां कह रहा है किसी बस्तु कि देखिए जब हम लोग सेलिंग प्राइस में से कि यह कास्ट प्राइस निकाल देंगे तो यह लाव होगा और इसका प्रतिसत निकालने के लिए हमको सव से गुणा करना पड़ता है और बटा सब क्योंकि यह प्रतिसत में बटा एक्स क्योंकि हम लोग काश प्राइज पर निकाल रहे हैं तो यह जो हो जाता है एक्स लाव लाव बटा क्रे मुल्य गुणे सब यह क्या आता है यह लाव प्रतिसत बताता है अब यह जो लाव प्रतिसत है, जब इसे 78 रुपे में बेचा जाता है, यानि 78 माइनस X, गुणे 100, बटा में X, अब यहां देखें, यह कह रहा है, कि यह जो लाव का प्रतिसत है, जो इधर आया, यह इधर वाले का दोगुना हो जाता है, यानि 78 में, 78 रुपे में बेचने पर लाव प्रतिसत दोगुना हो गया, तो इसके बराबर करने के लिए क्या करना होगा, कि इधर हम लोग दो से गुणा कर देंगे, यह जो लाव का प्रतिसत है, 78 रुपे में बेचने पर लाव के बराबर हो गया, यानि इसके दो गुने के 78 रुपे व दो गुणे 79 माइनस x और इधर बचेगा 78 माइनस x आग देखिए ये दो गुणे 79 माइनस 2x बराबर 78 माइनस x x को जे विधर लाएंगे और ये 29, 18, 26, 12, 13, 13, 13 माइनस 78 बराबर x तो यहां से देखिए x बराबर आ गया 8 में से 8 निकल गया 0, 13 में से 7 निकल गया अच्छे तो cash price आ गयी 60 बचाये और यहिए पूछाए कि बथक्ण क्राय मुली क्या है और साथ होगया देखिए जब भी हम profit या rat 115 नकालते हैं या ऐसे देखते हैं तो वो हर्तम cash price पर ही देखते हैं कास्ट प्राइस के अधार पर ही किसी सौधा में प्राफिट हो रहा है कि लास हो रहा है हानी हो रहा है कि लाव हो रहा है यह सब हम लोग कास्ट प्राइस पर ही देखते हैं यह बात ध्यान में रखने होगी आए हम लोग नेक्स पूर्शन देखते हैं राजेंद्र ने अपनी घड़ी 15% हानी पर बेची, यदि वो इसको 27 रुपे अधिक में बेचता, तो उसको 7 प्रतिसत का लाव होता, घड़ी का क्रयमुलित ज्याद की अब जिसे मान लेजिए कि लाव और हानी की बात क्या हो, अगर यहां हम कहा दें कि यह कास्ट पराई से अगर इससे 5 प्रतिसत क्लास पर, यानि हाने पर कोई चीज बेची, अगर उसे 27 रुपय अधिक मिलता, यानि जितने रुपय में यह बेची जाती, इसमें 27 रुपय अधिक मिलता, यह 27 अगर इसको प्राफिट हो जाता, 7 प्रतिसत, 27 रुपे अधिक यहां पर मिल जाता कहां पर मिल जाता यदि वो इसको 27 रुपे अधिक में बेचता जितना में वो बेच रहा है उतने रुपे में बेचने पर 5% की हान हो रहे हैं अगर उसे 27 रुपे अधिक में बेच रहा है तो 7% का यह प्राफिट हो रहा है और यह लास हो रहा है तो अब आप देखिए यह 5% यह 7% की बीच का जो परसेंटेज गयब है वो 5 प्लस 7 यानि कुल मिलाकर के 12% का गयब है और यह 12% का गयब है वो क्यों 27 रुपे में पूरा ह हो जा रहा है यानि इस गयब को कौन पाट रहा 27 रुपया क्योंकि 27 रुपय आधिक मिलने पर ही यह तुरंत 5 रुपय हाने की जगह पर 7% प्राफिट में बनल जाता है इसका मतलब है हुआ कि यह जो 12% है यह इक्वोलेंट है 27 रुपय के तो हम लोगों को कास्ट प्राइस निकालना है तो हंडेट परसेंट कास्ट प्राइस होती है इसको निकालने के लिए सो गुणे 27 बटा में बारत देखिए तीन नवा 27 और तीन चहुके 12 और पचीश चहुके 100 पचीश नवा 220 तो कास्ट प्राइस कितनी आ गई 100% 225 के बराबर तो इस घड़ी की कास्ट प्र प्राइस है तो कास्ट प्राइस से अधिक दाम पर बेचा जाता है तो प्राफिट होता है कम दाम पर बेचा जाता है तो लास होता है तो यहां 5% का लास हो रहा था जिस मुल्य पर बेचा जा रहा था बस 27 रुपया बढ़ा देने से यानि यहां से यहां का जो गैप है इस कुश्चन में अपलाई किया गया है और तुरंद कुश्चन आगया आए नेक्स कुश्चन देखें अब इस कुश्चन में देखें वही बात थोड़ी दूसरे धंग से कही जा रहे हैं कि एक बस तो को साढ़े बारा प्रसेंट लाव पर बेची जाती है यदि उस बस तो प्रसेंट हानी पर बेचा जाता तो बिक्रे मुल्य 9 रुपया 80 पैसा कम हो जाता बात वही देखें यहां पर यह कास्ट प्राइस है यह साढ़े बारा प्रसेंट लाव पर बेची जा रही थी तो यहां पर जो भी इसका प्राइस आ रहा था कर रहा है कि अगर उसे पांच प्रसेंट हानी पर बेची जाती पांच प्रसेंट लास पर बेचा जाता तो यह जो बिक्रे मुल्य है यहां पर जो बिक्रे मुल्य आता वह बिक्रे मुल्य इतने रुपे से कम आ जाता यानि यह आ जाता तो इसके बीच का जो गयब है वह 9 रुपया 80 पैसे के बराबर है और उनका जो गाइब है वो देखे 12, 5, 17 यानि 17.5 परतिसत इक्वेलेंट हो गया 9.8 तो अहम लोगों को 100% निकालना है तो 100% बराबर 100 गोने 9.8 और यह हो गया 17.5 तो कि दोनों दसमलों के अंक बराबर हैं इसलिए यह असानी से साल हो जाएगा 100 इंकू 98 अपान 155 तो अदिके 25 चुग के 100 और 25 साते 155 और 14 साते अंठानवे होता है और 14 चुग के 56 तो यह 56 रुपया इसकी कास्ट प्राइस आ गई तो बस्तु की कास्ट प्राइस आ गई 56 रुपया बस यही चीज समझना था इस प्रस्ट में इस कुश्चन में बात कहने का धंक थोड़ा दूसरे तरीके का हो गया कंसेप्ट वही है आए नेक्स्ट कुश्चन देए उस बस्तु का क्रेम मुल्य रुपय में जिसे 5 प्रसेंट लाव पर बेचने पर 5 प्रसेंट हानी पर बेचने से 8 रुपया अधिक मिलता है तो यहां पर 10 प्रसेंट पांच और पांच यह 10 प्रसेंट किसके बराबर हो ग आठ रुपय की प्रसेंट है तो हम लोगों को यहां भी क्रेम मुल्य निकालना है तो 100 परसेंट की बात करनी है तो देखें यहां 10 का 10 गुना 100 परसेंट है तो यहां 8 का 10 गुना कितना हो जाएगा असी तो 80 रुपया हो गया तो इसकी काश्ट प्राइस कितनी आगए असी रुपया आगए आए नेक्स कुश्चन देखते हैं अब देखें इस कुश्चन में बात क्यों लाव लाव की पांच परसेंट था साठे साथ परसेंट के लाव पर एक हीटर बेचने पर बीक्रे एक रुपया 25 पैसे का आमतार आता है इसको थोड़ा ऐसे समय कि अभ़य यहां पर यह कास्ट प्राइस है तो पांच प्रेसन्ट पर बेचे यहां पांच पर सेंट पर अर्किसी को साथ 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 प्रसेंट रोगतों हैं दोनों कि पांच प्रसेंट लाव पर बेचा गया तो यहां आपको Sailing Price मिलती है, Sailing Price SP1 और यहां पर Sailing Price 2, तो कर रहे हैं कि 5% पर बेचा गया, फिर उसे 7.5% पर जब बेचा गया, तो 1.25 पैसा अधिक मिला, तो इन दोनों का जो percentage difference है, परसेंट का जो difference है, साड़े साथ माइनस 5 का, वो बराबर है, equivalent है, एक रुपया 25 पैसे का, तो यहां पर difference हो जाएगा, क्योंकि यह दोनों profit वाल है, तो पहले देखिए, इतना पर, बने साड़े साथ पर बेचने पर, 8 रुपया अधिक मिलता है, साड़े 5 की अपेक्षा, तो यह जो इनके बीच का यह गयब है, इनके बीच का जो यह गयब है, यह एक रुपया 25 पैसे के बराबर आ रहा है, यह गयब, इनके बिक्रे मुले में, यानि सेलिंग प्राइस में, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, साड़े साथ, यानि 15 बटा, दो में से, पांच प्रतिसत निकाल देंगे, यह एक रुपया 25 पैसे, तो देखें, यह दस, और यह पांच बटा, दो परसेंट, इक रुपया रुपया 25 में, तो देखें, इसी के, डबल का, तो हम लोगों को 100 परसेंट निकालना है, तो 100 यह देखें, इसका यह 20 गुना है, इसमें भी 25 दुनी, पचास, इसका 20 गुना हम लोग कर देंगे, तो यह 1-0 कट जाएगा, यह आ गया, 100 परसेंट कितने रुपय पैसे, पचास पैसे, तो हीटर का जो क्र आए, नेक्स्ट कुश्चन दो, देखें, इस कुश्चन में दिया है, कि यदि किसी बस्तो को 10 प्रसेंट लाव तथा 15 प्रसेंट के लाव पर बेचने पर करमसा 20 रुपय का अंतर आता है, तो दोनों का बीक्रे मुर्य क्या है, इसका मतलब किया है, कि दोनों जब लाव प बीस के, तो सो प्रसेंट कितने का होगा, तो सो प्रसेंट देखें, पांच का बीस गुना सो है, तो बीस का बीस गुना 400, तो ये दोनों का ये कास्ट प्राइस आ गई 400 रुपया, अब करा है कि हमको सेलिंग प्राइस निकालना है, तो सेलिंग प्राइस पहले वाले का इसको हम लोग बिक्रे मुली निकालने के लिए यूज करते हैं इस Question का 400 क्रे मुल्य का 110% आपको बिक्रे मुली मुलता है तो इगारा चौट 44 यानि 440 रूपया 10% पर बेचने पर इसका Selling प्राइस होगा और Selling प्राइस दूसरा क्या होगा जब हम 15% पर बेचेंगे चार पाचिए 20, 4 एकन ने 4 दू, 6 और 4 एकन 4, तो 460 और 440 रुपिया यहां पर, 440 पहले वाले का आएगा, 10% पर और 460, तो यह आपसन नमबर 2 सही है, 440 और 460 इसका सेलिंग प्राइस आ गया, जब इन्हें 10% और 15% के प्राफिक पर बेचा गया, तो आए नेक्स्ट कुष्चन देखते हैं, अब इस कुष्चन में देखिए, एक मेज को 40 रुपिय के पेक्षा 30 रुपिय में बेचने से 5% अधिक मिलता, 5% अधिक हानी होती है, तो मेज का क्रेम हो लेका है, यहां पर हानी की बात कर रहा है, 40 रुपिय की जगा पर 30 रुप की बराबर, 10 रुपिय के अंतर पर ही 5% का लास होने लग जा रहा है, तो 100% हमको अगर निकालना है, तो यह 5 का 20 गुना 100 है, तो 10 का 20 गुना 200 रुपिया हो जाएगा, तो इसका एंसर आ गया, 200 रुपिया, तो मेज का क्रेम हो लेका होगा, 200 रुपिया, अब यहां पर तो 100% यानि हमको कास प्राइस निकालना है, तो 200 के बराबर जाएगा, आए नेक्स्ट कुछ चाहिए, एक दुकंदार को एक घड़ी को 200 रुपिय में बेचने पर उतनी ही हानी होती है, जितना 250 रुपिय में बेचने पर लाग होता है, तो घड़ी का क्रेम हो लेका है, वो हानी की इस्तिती में कास्ट प्राइस में से यह हानी यानि एक्स निकाल देने पर, एक्स यह लास की इस्तिती में, एक्स अगर लास हो रहा हानी हो रही है, तो सेलिंग प्राइस यह होता है, और मान लेज़े कि प्राफिट हो रहा है, तो कास्ट प्राइस में प्राफि बिक्रे मुल्य बराबर लाव की स्थिती में जो जितने रुपय का लाव होगा वो जुड़ जाएगा यहां पर यही चीज दिया है कि एक दुकंदार को एक घड़ी 200 रुपय में बेचने पर यह सेलिंग प्राइस दे दिया है उतनी ही हानी होती है जितना 250 रुपय में बेच में भ이고 में ही कवी हुज ही अब यह कार रहा है कि जब उसे 250 रुपर में बेचा जाता है यानि दोशपचास में बचा जाता है कि उतनेément मिस मैं यही रुपर में हो जाता है यानि यह विद्ग हो चालिव यहां पर यहाँनी दो कास्ट प्राइस परबर क्या हो जाएगी 450 वटा दो चार सो पचास वटा दो को हम लोग लिखते हैं दो सो पचीज तो इसका घड़ी का जो क्रे मुल्य आ गया वह आ जाएगा दो सो पचीज इसमें देखे कोई की परसेंटेज का इस्तिमाल नहीं था बहुत बेसिक चीज की इस्तिमाल की गई कि जो बिक्रे मुल्य होता है हानी की स्थिति में कास्ट प्राइस में से जो हानी जितने रुपे की होती है उसे माइनस कर देते हैं और जो बिक्रे मुल्य होता है प्राफिट की स्थिति में तो कास्ट प्राइस में जितने रुपे का लाव होता है उसको जोड़ देते हैं बस यह दो ठीक्वेशन बन गया उनको साल्व करके हम लोगों ने कास्ट प्राइस हांड कर लिया आए नेक्स्ट कुश्चन अब इस कुश्चन में देखें कि किसी खिलावने को 450 रुपे में बेचने से हुआ लाब हुआ लाब 320 रुपे में बेचने पर हुई हान इसे 30 रुपे आदित है यानि मालेजे 450 रुपे में बेचा गया तो उसको एक सुर्पे का लाब हुआ और जब 320 रुपे में बेचा गया हुआ जो लाब है वो 320 रुपे में बेचने पर हुई हान इसे 30 रुपे आदि तो मालेजे एक सुर्पे के हान ही हो गए यह हान है लास एक्स रुपय की जब हान ही हो रही है और इससे 30 रुपया जो 30 रुपया अधिक करेंगे तो लाव हो जाएगा यानि एक्स प्लस 30 जो है ये प्राफिट हो जाएगा जितने रुपय की हान ही हो रही है उससे 30 रुपया अधिक 450 रुपय में बेचने पर लाव हो रहा है जब उसे 450 रुपिया में बेचा जा रहा तो 30 रुपिय का लाव हो रहा है, 320 रुपिया में बेचने पर जितने रुपिय की हानी हो रहा है, बस इसी कुश्चन को साल करने है, देखे 450 ये सेलिंग प्राइस है, माल लेजिए कास्ट प्राइस को कास्ट प्राइस ही माल लेते है और लाव को एक समाग लेते हैं, हानी को एक समाग लिए, या जो रुपिया बेचा गया, उसमें 30 रुपिया यह हम लोग और आइड कर दिये, तो यह 320 रुपिया में बेचने से अधिक हो गया, यह 30 रुपिया, इसमें यह आइड किया गया, तो यह हो गया, 450 CP प्लस, यह देखें, यहां पर 30 को जब हम इधर लाएंगे, तो यह हो जाएगा, 420 CP प्लस टेक्स, और जब इसी बस्तु को 320 रुपिया में बेचा जा रहा है तो इसमें एक सुरुपिय की हानी हो रहे हैं, और यह जो एक सुरुपिय की हानी हो रही थी, जब उसे 450 रुपिय में बेचा जा रहा है, तो यही 30 रुपिया उसे अधिक मिल रहा है, अब इसको हम लोग आइड कर देंगे, तो यहां पर हो जाएगा, 4, 4, 7, और इधर तेकि दो तियाई छे और दो साते चाहँदा तीन जो सत्तर रुपया खिलाओने का क्राय मुल्य आगया तीन सो सत्तर रुपया आए निक्स कुश्चन देखते हैं इस कुश्चन में दिया है कि किसी बस्तु को 1060 रुपे में बेचने पर लाव उस हानी से जो उस बस्तु को 950 रुपे में बेचने से होती है से 20% अधिक है यानि जब उसे 1060 में बेचा गया तो 20% अधिक मिला बजाए 950 रुपे में बेचने तो 20% लाव कमाने के लिए उबस्त को कितने में बेची जाए तो पहले हम लोग कास्ट प्राइस निकाल लेंगे इन दोनों की मदद से और फिर उस कास्ट प्राइस पर 20% का हम लोग लाव लेकर के सेलिंग प्राइस बता चल जाएगी कि कितने में वो बस्तु बेची जाए लेकि 20% अधिक है बोल रहा है कि 1060 में जब उस बस्तु को बेची जा रही है तो जो हानी हुई थी उससे 20% अधिक उसे लाव मिलने लगता है 20% को हम लोग क्या लिख सकते हैं एक बटा पांच तो ये पांच जो है वो हानी वाला है और लाव क्या होगा पांच का 20% वन है तो लाव हो रहा है छे हानी पांच और लाव छे तो अगर हम लोग एक समाल लें ये कास्ट प्राइस एक हाजार साथ रुटिया कास्ट प्राइस में हम लोग प्लस कर रहे हैं 6X का एक्स क्या है एक्स जो है वो प्राफिट है और उसमें 6 गुना उसका हो जा रहा है यानि जो हान हुई है जितने का उससे वो छे बढ़ जा रहा है बीस प्रसेंट अधिक हो जा रहा है तो हम लोगों ने यह जो बनाया है लाव और हान इसी को इसी में हेक्स का गुणा करके इसे रेशियों में बदल लेते हैं कि पांच और छे का रेशियों है तो पहले वाले इस्तिती में 6x हो गया है और दूसरे में 950 प्राइस माइनस 5 यह कि माइनस क्यों हुआ क्यों कि यह लास हो रहा है खानी हो रही है तो जब जानी में बेचा जाता है तो कांस प्राइस में से वह हान घटा दी जाती है तब विक्रे मुली नौशो पचाशक प्राट अब देखिए इसे हम लोगों को क्या कर लेना है इस एक्स की वैलू निकाल लेनी है तो यहां इसे घटा देंगे घटा देंगे तो यह कट गया यहां पर क्या आएगा देखिए 6 में से 5 गया यह आ गया 110 और यहां हो जाएगा 111 तो एक्स की वैलू यहां पर आ गई 10 की वैलू 10 आ गई तो अब देखिए rust प्राइस यहां से निकल जाएगी कास्ट प्राइस वराबर क्या हो जाएगा एक हजार साथ माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा तो सिक्स एक्स एक्स की वैलू दस आ गई तो सिक्स इसको गुणा कर देंगे तो साथ हो जाएगा तो यह हो गया एक हजार रुपया इसमें से घटा दिये साथ साथ कहां से आया यहां से आया छे दिया है और एक की बेलू दस आगे आप करें बीस परसेंट लाव पर बेचना है तो सेलिंग प्राइस निकालना है तो प्राइस कितने आगरे यह कितने में वह बस्तु बेची जाएगी कि 20 प्रसेंट लाव होगा तो उस बस्तु को बार्स रुपे में बेचने पर 20 प्रत्शत का लाव होगा इस पूरे प्रकरण में इस पूरे सवदे में तो फ्रेंड्स यह कुश्चन्स और यह वीडियो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार